खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए।
बहुत बड़ी खबर आ रही है सुप्रीम कोर्ट से। खबर यह है कि कल साढ़े ग्यारह बजे सुनवाई होनी है। जो याचिका दी गई थी मंजूर कर ली गई है और कल साढ़े ग्यारह बजे का वक्त इसके लिए मुकर्रर किया गया है सुनवाई के लिए। निपुण सहगल के पास सीधे आपको लिए चलते हैं। निपुण।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जो शिवसेना NCP कांग्रेस के जो वकील हैं उनको अब रजिस्ट्री ने सूचना दे दी है कि कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे उनकी याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। तो कल एक विशेष बेंच बैठेगी रविवार के दिन इस मामले को सुनने के लिए। ये स्थिति बिल्कुल अब साफ हो गई है। अब बेंच में कौन से जज होंगे उस, उसके बारे में भी स्थिति साफ नहीं हुई है, लेकिन अब निर्देश ले लिया गया है चीफ जस्टिस से रजिस्ट्री की तरफ से, और वो निर्देश ये आया है कि कल साढ़े ग्यारह बजे दिन में सुनवाई हो। तो कल अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में रखा जाएगा और जहां सबसे बड़ी मांग यही होगी कि तुरंत फ्लोर टेस्ट करवाया जाए, हॉर्स ट्रेडिंग की नौबत न आने दी जाए Maharashtra में।
बिल्कुल निपुण, जरा आप एक बार फिर से यह बता दें आप कि ये जो याचिका दायर की गई है जिस पर कल साढ़े ग्यारह बजे सुनवाई होगी, उसमें जो मांगे रखी गई हैं उसमें प्रमुख मांग क्या है?
देखिए, सबसे सबसे बड़ी मांग यह है कि जो राज्यपाल का जो आदेश है उसको निरस्त कर दे सुप्रीम कोर्ट। जो जो उन्होंने निर्णय लिया कि देवेंद्र फडणवीस को शपथ दिलानी है उसको निरस्त कर दे। लेकिन इस मांग से अलग जो एक व्यवहारिक मांग जो रखी गई है इस याचिका में वो ये है कि अब तो शपथ ग्रहण हो चुका है, लेकिन हॉर्स ट्रेडिंग ना होने दी जाए, तुरंत विधायकों का शपथ ग्रहण कराया जाए, क्योंकि विधायकों ने अभी तक शपथ नहीं ली है। तो शपथ ग्रहण हो, विधानसभा का, का सत्र, विशेष सत्र तुरंत बुलाया जाए और जल्द से जल्द फ्लोर टेस्ट करवाया जाए ताकि यह साबित हो जाए कि सरकार वहां पर बहुमत में है या नहीं, या कौन सा गठबंधन है जिसके पास बहुमत है और उसको फिर बाद में सरकार बनाने का न्योता मिले।
चलिए, शुक्रिया निपुण सहगल इस जानकारी के लिए आपका। तो बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट से कि जो वहां पर याचिका तीन पार्टियों की तरफ से दी गई थी वो मंजूर हो गई है और कल साढ़े ग्यारह बजे सुनवाई होगी। हालांकि कल छुट्टी का दिन है, रविवार है, इसके बावजूद ये जो पूरा मामला है इसकी जो संवेदनशीलता है उसको समझते हुए यह निर्णय लिया गया है कि कल साढ़े ग्यारह बजे इसकी सुनवाई होगी। तो अब जाहिर तौर पर निगाहें सुप्रीम कोर्ट की ओर हैं कि आखिर क्या होता है फैसला इस मामले में, क्या सुप्रीम कोर्ट का रुख रहेगा, यह देखना महत्वपूर्ण होगा।